तो इस पर्टिकुलरली टेबल से जो है इस तरीके का जो ट्री आप देख पा रहे हैं, ये ट्री कैसे बनता है। सवाल ये आ जाता है कि how you can develop this kind of tree, rooted scaled tree from this particular data with the single diagram. एक ही डायग्राम से करना हो तो कैसे कर पाएंगे, उस अप्रोच के लिए यहाँ पे हम जुड़े हुए हैं। सो, उम्मीद करता हूं कि आगे आने वाले जो 30 मिनट हैं वो प्रॉपर आप सुनेंगे और उसको अच्छे से सीखने की कोशिश करेंगे। ध्यान रहे कि ये जो है UPGMA मेथड एक डिस्टेंस बेस्ड मेथड माना जाता है। ये जो है एक डिस्टेंस बेस्ड मेथड है। जो ट्री बनाता है वो ट्री जो है वो रूटेड होगा और अनस्केल्ड होगा। रूटेड का मतलब ओरिजिन पता है और अनस्केल्ड का मतलब कोई ओरिजिन पता नहीं है। अनस्केल्ड का मतलब जो चेंजेस है वो पता नहीं है। ठीक है, ये कंडीशंस आपके साथ चलेंगी। इसके बाद यहाँ पे मैंने आपको क्या रिप्रेजेंट किया कि जो डिस्टेंस है, the distance is inversely proportional to the similarity. कहीं ना कहीं डिस्टेंस सिमिलरिटी से इनवर्स प्रोपोर्शनल है। तो मैं ये बोल सकता हूं कि जो मिनिमम डिस्टेंस होगा, जिसका डिस्टेंस मिनिमम होगा, उसकी सिमिलरिटी मैक्सिमम होगी। Minimum distance that represents the maximum similarity, जिसका डिस्टेंस मिनिमम मैक्सिमम सिमिलरिटी होगी। और मैक्सिमम सिमिलरिटी होगी तो कहीं ना कहीं वो जो है सिबलिंग टेक्सा के तौर पे यानी सिबलिंग स्पीसीज के तौर पे जाने जाएंगे। उनको जो है हम एक फैमिली या एक ग्रुप में क्लस्टर करने की कोशिश करेंगे। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा अगर आप ढंग, ढंग से सुनेंगे तो। सवाल ये आता है कि जो सिमिलरिटीज है, मिनिमम डिस्टेंसेस हैं या मैक्सिमम सिमिलरिटीज है, ये भी तो हो सकता है कि मिनिमम डिस्टेंस जो है सिर्फ टू स्पीसीज में हो, या हो सकता है कि ये मोर देन टू में भी हो, हो सकता है कि दो स्पीसीज में भी हो और हो सकता है कि मोर देन टू में भी हो। जो डिस्टेंस है किसी टेबल में आप दो ही स्पीसीज में मिल सकता है या दो से ज्यादा स्पीसीज में मिल सकता है। अगर दो में है तो उनका पेयर बनाएंगे, और अगर दो से ज्यादा है तो उनका डिफरेंट पेयर बनाएंगे, जिसका जिसके साथ है उनका अलग-अलग पेयर बनाएंगे। जैसे एग्जाम्पल अभी समझाऊंगा तो इस जो मैं स्टेटमेंट लिख रहा हूं इसका मतलब समझ में आएगा। तो चलिए इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम से कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करते हैं। जिस मेथड से हम ये कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं वो मेथड है UPGMA में एक रूटेड अनस्केल्ड ट्री बनाया जाएगा। ठीक है, तो पेटी बांध लीजिए और कुछ देर तक जो है यात्रीगण कृपया ध्यान दें, हम हवा में उड़ान भरने के लिए रेडी हैं।
ठीक है, हम यहाँ से UPGMA मेथड की दूरी 35 मिनट में, 30-35 मिनट में तय करेंगे। या हम कामना करते हैं कि आपकी यात्रा जो है मंगलमय हो, कुछ ऐसा करके अनाउंसमेंट करते हैं। तो वैसे ही अनाउंसमेंट मैंने कर दिया। अब थोड़ी देर तक आपके पेट में जो तितलियां उड़ रही हैं वो शांत हो जाएंगी और आप आसानी से जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। बेसिक तौर पे देखिए यहाँ पे पांच स्पीसीज दिए गए हैं। एक स्पीसीज जो है वो आपका मतलब ए है, बी है, सी है, डी है और ई है। इनको फाइलोजेनेटिकली कौन सा स्पीसीज किससे ज्यादा रिलेटेड है और किससे जो है कम रिलेटेड है। जैसे इस Phylogenetic Tree में यहाँ पे देखिए कि ए बी से ज्यादा रिलेटेड है या सी डी से या डी ई एफ से, कैसे ये ट्री ड्रॉ किया गया है इसी पे चर्चा करने की कोशिश करते हैं। सो, पांच स्पीसीज आपको मेंशन है ए बी सी डी, ठीक है। अब इन ए बी सी डी को आपस में फाइलोजेनेटिकली आपको रिलेट करना है कि कौन स्पीसीज किससे सिमिलर है किससे नहीं है। यहाँ पे डिस्टेंसेस आपको दे दिए गए हैं एज ए टेबुलर फॉर्म। इस डिस्टेंसेस में इसका दूसरा फॉर्म जनरली ब्लैंक छोड़ा जाता है, बट आपको आप खुद ही कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर ये वाला हिस्सा जैसे जो यहाँ पे ब्लैंक आपको छोड़ा जा रहा है, इसको फिलअप करना is not a difficult task. हमेशा क्या होता है कि आपके पास जो कंडीशंस है वो इस फॉर्म से इसको बस अपोजिट करना होता है। जैसे कि अगर इस पर्टिकुलरली ब्रांच से इधर की तरफ फोर है तो इधर की तरफ भी फोर होगा। बेसिक तौर पे अगर देखोगे तो कैसे मैंने इसको किया, ये कॉमन सेंस कुछ इस तरीके से कहता है कि ये फोर जो है वो ए और सी के बीच का डिस्टेंस है फोर, ठीक है। तो वहां पे कंडीशंस है, उसके बाद ए और डी का ये डिस्टेंसेस लिखे गए। इसमें इन्होंने ए को मेंशन किया ही नहीं है। एक्चुअली में इस टेबल में थोड़ी सी ये चीज करिए कि ए नीचे मेंशन होना चाहिए, तब जाके ये पूरा टेबल जो है फुलफिल होता। मतलब एक तरफ तो इन्होंने ए बी सी डी दे दिया है और दूसरी तरफ बी सी डी एफ दिया है। तो यहाँ पे अब डिस्टेंस अगर देखोगे तो ये बी से बी का डिस्टेंस होना चाहिए और बी से बी का डिस्टेंस हमेशा जीरो मिलेगा। हमेशा अपने वाला डिस्टेंस कैलकुलेट करना ही नहीं होता। सी से बी का डिस्टेंस अब कितना होगा देखिए, अब सी से बी के डिस्टेंस के लिए आप देखिए बी और सी के बीच का डिस्टेंस क्या है, फोर है। ये यहां से आपको एक रो और एक कॉलम, कभी भी डिस्टेंस आपको चेक करना है तो कुछ इसी तरीके से आपको चेक करना होता है। बी से सी का डिस्टेंस मतलब बी से नीचे आइए और सी से राइट जाइए, तो ये वाला जो कॉलम है वो डिस्टेंस दिख रहा है। अगर आपसे इसी तरीके से सी से डी में पूछा जाए तो देखिए सी से नीचे आइए, डी से राइट जाइए, ये डिस्टेंस है सी और डी के बीच का। सी ए से डी का डिस्टेंस, ए से नीचे आइए, डी देखिए। ई से डी का डिस्टेंस, ई से डी के लिए देखिए अब डी वाला कॉलम ये रहा और ई वाला कॉलम, तो दोनों को कॉलम या रो में ढूंढना है और ढूंढ के उनका एक कॉमन क्रॉस सेक्शन लेके आ जाना है। बेसिक तौर पे इसी तरीके से जो है आप निकाल लेंगे कि डिस्टेंस क्या चल रहा है। फिलअप करने की जरूरत नहीं है, बट करना चाहेंगे तो कर सकते हैं डिस्टेंस को देखते हुए। अगर यहाँ पे सी और बी की बात करें तो ये वाले कॉलम में फोर आ जाएगा क्योंकि या सी बी का डिस्टेंस सी से फोर था तो यहाँ पे भी बी का डिस्टेंस सी से फोर होगा। अब बी का डिस्टेंस जो डी के साथ है वो सिक्स था, तो यहाँ पे बी का डिस्टेंस डी के साथ सिक्स हो जाएगा। इसके बाद बी का डिस्टेंस ई के साथ भी सिक्स है, तो यहाँ पे बी का डिस्टेंस ई के साथ सिक्स हो जाएगा। सिमिलर सा केस यहाँ पे बनेगा। ऐसे ही नीचे के कॉलम्स भी आप फिलअप कर सकते हैं, but that is not required at all, उसकी जरूरत पड़ती नहीं है। जितना इंफॉर्मेशन आपको दिया जाता है उतने से ही क्वेश्चन बन जाएगा। ये तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है कि अगर आपको पूरा फिल करना है तो आप कर सकते हैं, बट जरूरत नहीं है। अब शुरुआत करते हैं कि पूरे टेबल में आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना है। The first step you have to check the minimum जो है डिस्टेंस। मिनिमम डिस्टेंस मतलब मिनिमम वैल्यू को चेक करना है। अब इस पूरे पूरे के पूरे टेबल में जो मिनिमम वैल्यू है कहीं ना कहीं वो टू नजर आ रही होगी। This is your minimum value, ये जो है वो आपको मिनिमम वैल्यू है टू, और ये दो ही की कंडीशन, और कोई दो वैल्यू नहीं है, मिनिमम वैल्यू सिर्फ एक है, दो नहीं है, तो इनका पेयर बन जाएगा। मिनिमम डिस्टेंस देखिए तो यहाँ पे एक ही वैल्यू है, दो नहीं थी, और वन वैल्यू थी वो है टू, तो वो किसके बीच में थी? वो थी between A and B, between A and B, ये हो गया। तो यानी कि ये प्रॉपर कंडीशन जो है ए और बी का एक पेयर बनेगा जो कहीं ना कहीं दो डिस्टेंसेस को शो कर रहे हैं। इसको ड्रॉ करेंगे कुछ इस फॉर्म में, ए और बी को पेयर कर दिया, ए और बी, और यहाँ पे मैंने नोड रख लिया जिसपे म्यूटेशन को रख दिया, यानी डिस्टेंस को रख दिया दो। अभी मैं नोड के डिस्टेंस को डिवाइड नहीं कर रहा हूं, सिर्फ नोड पे लिख रहा हूं कि दो है, कि ए और बी के बीच में जहां से नोड से स्प्लिटिंग हुई है, ट्री बनना शुरू हुआ है, उसमें जो डिस्टेंस है वो है दो, ये चल जा रहा है। अब इसके बाद नोड को मैं स्प्लिट करूंगा लास्ट में, अभी नहीं कर रहा हूं। तो फिलहाल के लिए तौर पे अब देखा जाएगा तो ए और बी का पेयर बन गया। अब ए और बी को आपको जोड़े के तौर पे ट्रीट करना है। स्टेप वन के तौर पे मिनिमम डिस्टेंस किया, स्टेप टू के तौर पे आपने पेयर बनाया, जितने भी हैं उनका पेयर बना लिया, ठीक है ना। और स्टेप थ्री के तौर पे जो है अब क्या करना है, थर्ड स्टेप के तौर पे कि एंटरटेन और treat pair as a single taxa, treat pair as single taxa. अब उसको सिंगल टेक्सा की तरह ट्रीट करना है, ठीक है। मतलब ए बी अब अलग मत ट्रीट करिए, वैसा समझिए कि वो एक ही है। तो मैं उसको ट्रीट कर रहा हूं एक तौर पे, मैं हाईलाइट थोड़ा चेंज कर रहा हूं कि अब मेरे लिए जो है वो बेसिक तौर पे ए और बी एक फैमिली हो गई, ठीक है। ए और बी की एक फैमिली हो गई बेसिक तौर पे, ये वो लोग टेक्सा एक साथ हो गए, एक नोड से हो गए, तो ए बी की फैमिली को हमने अलग कर लिया, सिंगल टेक्सा या सिंगल फैमिली के तौर पे आपने ट्रीट कर लिया।
अब सवाल ये आ जाता है कि आपने जैसे इसको सिंगल फैमिली की तरह ट्रीट किया, ए बी का डिस्टेंस बाकी सब कैलकुलेट करिए। अब ए बी को सी के साथ देखें तो देखने की कोशिश करिएगा कि ए बी को मैंने इसलिए हाईलाइट किया है क्योंकि उसी कलर को आपको लेके चलना है। मतलब ए बी का आप सी के साथ डिस्टेंस लेंगे तो सिर्फ ए का नहीं लेंगे, ए बी का लेंगे, जो कि ये वाला कॉलम आएगा। सी के साथ अब इसका एवरेज लेना पड़ेगा, दो वैल्यू है तो दो का एवरेज क्या लेंगे टेबल में, that is four plus four by two. तो ए बी का डिस्टेंस सी के साथ कितना हो जाएगा, अगर आप देखेंगे तो ए बी का डिस्टेंस सी के साथ फोर है, तो आप टेबल अलग बनाने के बजाय सीधी सी बात है ए बी का डिस्टेंस सी के साथ क्या है फोर, ए बी का डिस्टेंस फिर डी के साथ कितना हो जाएगा सिक्स, उसके बाद ये वाला आ जाएगा नीचे ए बी का डी के साथ सिक्स का एवरेज। अब फोर कैसे आया, क्योंकि four plus four by two average लिया था, six plus six by two average ले लिया, फिर ई के साथ भी डिस्टेंस आ गया वो है सिक्स, और एफ के साथ जो है वो एट आ गया। अब आप इनमें से जो डिस्टेंस देखेंगे ए बी जो सबसे क्लोजेस्ट है वो सी के साथ है और वो मिनिमम वैल्यू है फोर। ए बी जो है वो आपके साथ एक कह सकते हैं कि सी के साथ सबसे क्लोजेस्ट होगा, मिनिमम वैल्यू फोर नजर आ रही है। लेकिन इस टेबल में क्या फोर कहीं और पे भी है या इससे यही मिनिमम है या कहीं और पे भी है? अगर थोड़ा सा दिमाग देखोगे तो फोर तो यहाँ पे भी है, हियर देखो फोर तो आपको यहाँ पे भी है, तो ये वैल्यूज भी तो फोर है। तो हम ए बी को सी के साथ जोड़े कि डी को किसके साथ जोड़े, ये सवाल बनता है। जैसे ही दो वैल्यू सिमिलर आ गए, अब यही जो तीन स्टेप है ना, यही तीन स्टेप साथ में चल रहा था। पहला स्टेप में मिनिमम डिस्टेंस, दूसरे में पेयर, तीसरे में उनको सिंगल टेक्सा। अब उसका डिस्टेंस आपने देखा। अब जैसा कि आपके पास कंफ्यूजन है कि ए बी का जो फैमिली था उसका सी के साथ भी डिस्टेंस फोर था और डी का डिस्टेंस जो है ई के साथ भी फोर है, ये दोनों वैल्यू यहाँ पे जो मिनिमम वैल्यू आई वो दो मिनिमम वैल्यूज आ गई। अब जब टू मिनिमम वैल्यूज आ गई तो सवाल ये बनता है कि अब आपको दोनों ही पेयर अलग-अलग बनाने पड़ेंगे। डी और ई को अलग रखिए, ए बी सी को अलग रखिए। अब कितने डिस्टेंस पे आपको रखना है नोड पे, वो आपको पता चल रहा है। जैसे समझिएगा अब अगले डायग्राम पे सेम मैंने क्या किया कि मेरे पास UPGMA मेथड में इस ट्री था, इस ट्री में मैं इतना तो कर चुका था कि मेरे पास ए और बी जो है वो कुछ इस टेक्सा के फॉर्म में थे, यहाँ पे नोड पे जो वैल्यू थी टू थी। अब इस नोड पे मैंने सी को जोड़ दिया और सी कुछ इस तरीके से जोड़ा जिसपे नोड जहां से स्प्लिट कर रहा हूं मैं, ये वैल्यू होगी फोर, क्योंकि एबीसी की फैमिली जहां पे स्प्लिट हो रही थी जो डिस्टेंस था वो है फोर। ये एक फैमिली आपने अलग बना ली, क्योंकि एक वैल्यू फोर और आ रही थी तो आपने डी और ई को जो है वो भी रख लिया और ये हो गया डी और ई, that is.
This is the case, ठीक है। डी और ई को अलग इसलिए रखा क्योंकि अभी कंबाइंड कोई डिस्टेंस नहीं है, दोनों पे बराबर हिस्से पे है, इसलिए मैंने फोर रखा। मैं इसके लेंथ को लगभग बराबर रखता हूँ सो दैट कि आपको थोड़ा सा ये रहे कि ये यहाँ तक देखिए फोर तक आके जुड़ गया, फोर के लेवल तक रखा हूं मैंने, दो का लेवल और फोर का लेवल आप देखिए तो लगभग बराबर है कि जो है चेंजेस फोर पे हो रहे हैं। ये नोड मैंने फोर भी लिख दिया। इतनी बात सभी को समझ में आ रही है यहाँ तक कि कैसे मैं ऑपरेट कर रहा हूं। एक ही टेबल से निकलेगा, एक बार आप पूरा समझ लेंगे तो ये सेकंड्स में काम होगा, ज्यादा कुछ सोचना नहीं है। पहले आप मिनिमम डिस्टेंस ढूंढिए, आपको एक वैल्यू मिली तो आपने उसको पेयर किया, फिर उस वैल्यू को एज अ फैमिली ट्रीट करिए और उसका बाकी से डिस्टेंस देखिए। वो वैल्यूज चार छह आठ आ गई थी। अब उस केसेस में आपने एक वैल्यू देखा कि चार कहीं और भी है, ठीक है ना। As you can see here, जैसा कि आपने देखा यहाँ पे कि आपके पास ये वैल्यू वैल्यू ये भी फोर थी, रेंज आ रहा था ए बी सी के साथ, ठीक है, और ये भी आ रहा था, इसीलिए आपने डी और ई को अलग पेयर कर दिया और ए बी सी को एक अलग फैमिली। अब हमारे पास एक फैमिली मिली या दो फैमिली मिल गई। Now we have the two family, now we have the two family. हमारे पास अब दो फैमिली बन गई, एक फैमिली बन गई ए बी सी की, एक फैमिली बन गई ए बी सी की और दूसरी फैमिली बन गई है डी ई की। अब हम जानना चाहते हैं कि A B C D E के साथ किस डिस्टेंस पे जुड़ा है। ये दोनों फैमिली कहीं ना कहीं जो है आके ऐसे जुड़े होंगे, लाइक दिस वन। अब ये कौन से नोड पे जुड़ा है, इसके लिए आपको दोनों फैमिली को मर्ज करके ट्रीट करना पड़ेगा। तो इस पूरे टेबल में जो है एबीसी को एक फैमिली और डी की फैमिली को जरा सा एवरेज निकालो। मैं कलर जरा थोड़ा सा दिखा रहा हूं यहाँ पे, ठीक है ना, जरा देखिएगा किस पर्टिकुलर कंडीशंस पे जा रहा है। सेम टेबल है, वही कंडीशन मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूं। ए बी, सबसे पहले एक पेयर किया आपने, नोड लिखा था टू, ए बी के साथ सी को पेयर किया, जिस किस नोड पे था फोर, डी और ई को अलग पेयर किया, किस नोड पे थे फोर। अब ये कहीं ना कहीं पीछे जुड़े होंगे और किस फैमिली के साथ जुड़े हैं, कितने पे जुड़े हैं, ये आपको अभी पता करना है, ठीक है। तो अब एबीसी की फैमिली अलग होगी, मैं हाईलाइट कर रहा हूं एबीसी को अलग और डीई को अलग, और किस नोड पे जुड़े हैं वो चेक करना। तो एबीसी को एक फैमिली आपने मान लिया ये, और एबीसी का जो डिस्टेंस है वो ई और एफ दोनों से कैलकुलेट करिए, तो डीई को मान लिया ये, जरा देखिए कलर मैं चेंज कर दे रहा हूं, यह है डीई।
तो कहीं ना कहीं ये है एबीसी और ये है डी। तो जो कॉलम आएगा, जिस कॉलम का आपको, जिस रेंज कॉलम और मैट्रिक्स कह सकते हैं, कॉलम और रो का जो मैट्रिक्स बनेगा जिसको आपको रेंज में लेना है और उसका डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, वो रेंज क्या होगा? वो रेंज यहाँ पे होगा, ये वाला रेंज, दिस वन। एबीसी के लिए हॉरिजॉन्टल इतना, डी के लिए वर्टिकल इतना, और रो इंटू कॉलम से मैट्रिक्स ये आ जाएगा। एबीसी इंटू डी का जो मैट्रिक्स होगा, अगर आप विजुलाइज कर पा रहे हैं, ऊपर से एबीसी का तीन कॉलम उठाइए, डी का दो इधर रो उठाइए और जो छह आएगा। अब इसका एवरेज आपको लेना पड़ेगा, यानी कि एबीसी का डिस्टेंस डीई के साथ जो है वो कितना है, वो है six plus six plus six plus six plus six plus six. छह बार छह है तो छह बार छह डिवाइडेड बाई छह, क्योंकि डेटा जो है यहाँ पे छह बार है तो एवरेज ले लेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स। ठीक है, average of this data is six. तो कहीं ना कहीं एबीसी जो है डीई के साथ जिस नोड पे जुड़ा होगा वो नोड कौन सा होगा, वो सिक्स हो जाएगा। एबीसी का एफ के साथ डिस्टेंस देखिए, एबीसी का एफ के साथ डिस्टेंस देख लीजिए, एबीसी फैमिली का डीई के साथ डिस्टेंस देखा, अब एफ के साथ देखिए, एफ के साथ जो हो जाएगा eight plus eight plus eight divided by three, ये वाली रेंज होगा, ये वाला रेंज, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो है आपका एट ही आएगा। तो आप खुद दोनों को देख के बता सकते हैं कि एबीसी फैमिली जिस किससे ज्यादा क्लोजर है, जिससे डिस्टेंस कम होगा उससे ज्यादा क्लोजर है। तो ऑब्वियस सी बात है ई के डीई फैमिली के ज्यादा क्लोजर है, एफ के क्लोजर नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए हम अभी एफ को इंक्लूड नहीं किए। अगर आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर एफ को क्यों नहीं इंक्लूड कर लिया, इसलिए नहीं किया क्योंकि एफ का डिस्टेंस ज्यादा था, जैसा कि आपने देखा। अब एफ को इंक्लूड करना पड़ेगा क्योंकि अब तो A B C D E पूरी फैमिली बन गई, आपकी फैमिली बढ़ती चली जा रही है। ए बी के दादा सी के फैमिली से मिले हुए थे, फिर एबीसी की फैमिली के दादा जो थे वो डीई की फैमिली के भी दादा निकले। अब ये पूरी फैमिली कहीं ना कहीं मिल गई। अब ये एफ से कहां रिलेटेड है, कहीं ना कहीं अब ये एफ से ऐसे रिलेटेड होगा, ठीक है। अब ये एफ से रिलेटेड है, तो इस एफ से रिलेटेड केसेस में जो कंडीशन बन रहा था उस पर्टिकुलर केस में ये क्या हो गया, ये आपका डिस्टेंस देखिए तो A B C D E और एफ के बीच का डिस्टेंस जरा सा देखेंगे तो ये है A B C D E, इतना हिस्सा A B C D E है और एफ ये है, सारा वैल्यू एट है, तो इसका रेंज एट आएगा और कहां पे जाएगा, एट। समझ में आ गया क्या? क्या आपको बार-बार टेबल बनाने की जरूरत पड़ेगी या सिर्फ एक ही टेबल से समझते हुए जो है फटाफट निकाल लेंगे? मैंने एक्सप्लेन करने में आपको थोड़ा सा आराम से समझाया, लेकिन अगर आप इस समझ जाएंगे तो आपको सॉल्व करने में ज्यादा समय नहीं लगेगा, ठीक है। सो किया क्या था मैंने पहले, अगर मैं पूरे कंडीशंस के ऊपर बात करूं।
तो हमारे पास कुछ इस तरीके का टेबल होता है, उसमें हमें जो है UPGMA मेथड से जो है लेके चलना होता है। करना क्या होता है कि आपके पास जिस टेबल में है उसमें मिनिमम वैल्यू को ढूंढिए और पेयर करिए। पेयर करके एक फैमिली बनाइए। जैसे एक फैमिली बन गई, उस फैमिली का बाकी के मेंबर के साथ डिस्टेंस देखिए। अब बाकी के मेंबर के साथ जिसका मिनिमम डिस्टेंस है उसको उसके साथ जोड़ दीजिए, उस फैमिली में इंक्लूड कर दीजिए। फिर से एक फैमिली बन गई, अब उस फैमिली का जो बाकी बचे हुए मेंबर है उनके साथ फिर से डिस्टेंस कैलकुलेट करिए, जिनके साथ मिनिमम आए उसको उस फैमिली में इंक्लूड कर दीजिए। फिर एक फैम-, नई फैमिली बन जाएगी, उस नई फैमिली के लिए फिर से बाकी मेंबर के साथ डिस्टेंस लीजिए और फिर से जो है देखिए मिनिमम के साथ करते करते एक ऐसा टाइम आएगा सारे मेंबर्स इंक्लूड हो जाएँगे। और कुछ इस तरीके से आपको टेबल मिलता हुआ चला जाएगा, ए बी सी डी वाला जो कॉन्सेप्ट आपने देखा, ये दिख गया कैसे ट्री ड्रॉ हुआ, A B C D E F, और ए बी पहले फैमिली थी, फिर सी जुड़ा, फिर ये डी ई के साथ और फिर ये एफ के साथ। अब इसमें कुछ कंडीशन यही बन रहा है। अब इस पूरे केस में मैंने नोड पे डिस्टेंस लिखा है और उसको कभी-कभी डिवाइड किया दिया जाता है ब्रांचेस के फॉर्म में। जैसे UPGMA मेथड में क्या होता है कि नोड पे जो डिस्टेंस होता है, ये देखिए ये वैल्यू जो थी वो थी टू, ठीक है ना, मैं नोड के वैल्यूज को लिख दे रहा हूं, अलग कलर से लिख रहा हूं सो that ये वैल्यूज होती है टू, ये वैल्यूज हमने कैलकुलेट किया था फोर, ये वैल्यू किया था सिक्स और ये वैल्यू किया था एट। हर जगहों पे जो है नोड के जो वैल्यूज होते हैं वो हाफ ऑफ डिवाइड हो जाते हैं अपने ब्रांचेस में। मतलब मैं अगर इस कंडीशन की बात करूँ तो यहाँ पे जो वैल्यूज है ये इसके यहाँ पे दो ब्रांचेस है, एक ब्रांच ए वाला है और दूसरा ब्रांच जो है वो बी वाला है। तो दो का हाफ हो जाएगा वन और दो का हाफ हो जाएगा वन, तो दोनों ही ब्रांचेस में हाफ हाफ डिवाइड कर दिया गया। बेसिक तौर पे जो है ये हाफ वैल्यू एक साइड पे और दूसरी वैल्यू जो है हाफ इस साइड पे, ठीक। सिमिलर केसेस में जो है यहाँ नोड पे जो है ये वैल्यू फोर है, फोर का इस वाले ब्रांच पे आधा टू और इधर जो है टू, लेकिन ये पूरा ये टू नहीं लिखा है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमें वर्टिकल डिस्टेंस नहीं देखने होते, हमें हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मैटर करता है। तो ऑलरेडी इतना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस वन हो चुका है, यहाँ से टू और यहाँ से वन हो चुका है, तो इससे फिर ये वाला वन ही होगा क्योंकि पूरा डिस्टेंस, इस चीज को अगर विजुलाइज करने की कोशिश करिए तो एक्चुअली में ये जो है ये कंडीशंस कुछ ऐसा है, यहाँ से सी तक का और पूरा ऐसा, तो ये भी टू होगा ये भी होगा, लेकिन अगर टू में ऑलरेडी वन आ चुका है तो बाकी बचा कितना होगा, वन होगा। तो हाफ में से जो बचा हुआ है उसको माइनस करते हुए चले जाएँगे तो बचे हुए वैल्यूज आ जाएगी। तो ये जो वन आया वो कैसा आया, ये है two minus one, two minus one, क्योंकि हाफ होना चाहिए था टू, लेकिन वन आ चुका है यहाँ पे, इसलिए टू माइनस वन, ये वाली जो लेंथ है वो वन हो जाएगी। फिर सिमिलर इसके पीछे की तरफ जब शिफ्ट करेंगे तो सिक्स है, सिक्स का हाफ जो होगा वो आपका थ्री होगा, ठीक है। अब थ्री के लिए क्योंकि ऑलरेडी ये वाला ब्रांच जैसा आपने फोर देखा था डी और ई का, तो ये टूट के डी और ई में टू और टू हो जाएगा, तो थ्री तो पूरा लिखेंगे नहीं क्योंकि ऑलरेडी टू आ चुका है, तो ये वैल्यू थ्री माइनस टू हो जाएगा, यानी वन जो हो जाएगा वो ये वैल्यू हो जाएगी। इतना लेंथ जो होगा हॉरिजॉन्टल वो कितना है वन, और ऊपर की तरफ ऑलरेडी भी टू आ चुके हैं क्योंकि एक ये एक ये बचा ये, तो ये है three minus one minus one हो जाएगा, तो ये भी वन आ जाएगा, ये डिस्टेंस। इसके बाद इसके पीछे वाले नोड को तोड़ेंगे तो एक हिस्सा चार दूसरा भी चार, लेकिन ऑलरेडी तीन वन आ चुके हैं, ऑलरेडी तीन वन आ चुके हैं, एक इधर एक एक, तो एक वन ये हो जाएगा और फोर इधर। This is how you can split the node values. इस तरीके से नोड वैल्यू जो है वो स्प्लिट हो जाती है। कितने लोगों को जो है ये बात समझ में आ गई है कि किस तरीके से जो है ट्री कंस्ट्रक्ट हो?